Network marketing में Closing करने का जो बेस्ट तरीका है that is my dear friends to create urgency. कोई भी शॉपिंग, कोई भी सेल इस दुनिया में तभी होती है जब आप अर्जेंसी क्रिएट करते हो। आपने देखा होगा, आपने नोटिस किया होगा कि जब आप शॉपिंग करने के लिए मार्केट में जाते हो तो आपकी जो शॉप्स होती हैं उनके बाहर बहुत बड़े-बड़े डिस्काउंट कार्ड्स लगे होते हैं जिस पर 50% डिस्काउंट, 70% डिस्काउंट, समर बोनांजा, है ना, ये इस तरीके का दिवाली ऑफर्स, इस तरीके के डिस्काउंट कार्ड्स लगे होते हैं जिनको देखकर आप मोटिवेट होते हो और आप उन शॉप के अंदर जाकर कुछ ना कुछ प्रोडक्ट बाय करते हो। इवन कई बार तो ये भी होता है कि हमारी किसी प्रोडक्ट को बाय करने की नीड नहीं है, तब भी हम वो डिस्काउंट ऑफर्स देखकर इतने ल्योर होते हैं, इतने मोटिवेट होते हैं कि हम उन शॉप्स के अंदर जाकर ना चाहते हुए भी कोई ना कोई प्रोडक्ट बाय कर लेते हैं। यही नहीं, आप बड़ी-बड़ी कंपनीज को नोटिस करिए जैसे कि अमेजॉन, जैसे कि फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, आज आप देखो कि उनकी भी एक you know bumper sale offers, sale exist from last two to three days, Sunday offer, इस तरीके के वो ऑफर्स निकालते हैं to attract us towards their sale, और उससे उनकी हैवी सेल होती है। सिमिलरली अब ये कर क्या रहे हैं, आप इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करो, ये एक अर्जेंसी क्रिएट कर रहे हैं, ये हमारे माइंड में एक अर्जेंसी डाल रहे हैं कि आप अगर इस प्रोडक्ट को अभी बाय नहीं करोगे तो आपसे ये ऑफर मिस होने वाला है और आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। सो प्रॉफिट से ज़्यादा वो हमारे नुकसान के ऊपर हमारा ध्यान लेकर जाते हैं, अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। अब similar kind of urgency network marketing के अंदर कैसे बनाएं? डोंट वरी, अगर आपको ये नहीं आता तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा बिकॉज आज इस वीडियो में मैं ऐसी टेक्निक्स बताने वाला हूं जिससे आप अर्जेंसी क्रिएट कर सकते हो और 100% Closing कर सकते हो। Closing क्यों नहीं आती, उसका एक ही कारण है कि आप अपने प्रोस्पेक्ट के माइंड के अंदर अर्जेंसी क्रिएट नहीं कर पाते, और ये वीडियो आपको ये सिखाने वाला है। So my dear friends, myself Ronik Gupta, business coach, motivational speaker and network marketing pro, और इस वीडियो को एंड तक आप जरूर देखो। अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लो, लाइक कर देना इस वीडियो को अगर पसंद आएगा, और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर लो ताकि इस प्रकार के वीडियोज आपसे मिस ना हो। सो चलो शुरू करते हैं। देखो, जब आप किसी प्रोस्पेक्ट को प्लान दिखा देते हो, अब पार्ट शुरू होता है उसको क्लोज करने का। सो जनरली हम उसको डायरेक्ट सवाल कर लेते हैं कि भाई कैसा लगा बिजनेस आपको, तो आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहोगे, आप ओपन एंड क्वेश्चन करते हो, बट आपको ये सवाल नहीं करना, आपको अब अर्जेंसी क्रिएट करनी है। देखो, Closing का जो मकसद है वो है कि वो ऑन स्पॉट आपके बिजनेस को ज्वाइन करे। आपने प्लान दिखाने के बाद उसको बोलना है कि माय डियर फ्रेंड, आपने बिजनेस देखा, आपको इस बिजनेस में सबसे अच्छा जो लगा वो आप मुझे बता सकते हो। अब वो आपको एक दो चीज़ों को उठाकर बताएगा कि मुझे प्लान अच्छा लगा, प्रोफाइल अच्छा लगा। अब आपने उसको बोलना है कि देखो माय डियर फ्रेंड्स, इस बिज़नेस में मैं एक बहुत अच्छी EARNING कर रहा हूँ और पिछले पास्ट इतने सालों से मैं काम कर रहा हूँ, और मैं जिस एक्शन प्लान पे काम कर रहा हूँ वो एक्शन प्लान मेरे सीनियर ने मुझे दिया है जो कि एक बहुत सक्सेसफुल लीडर है।
और इस बिजनेस प्लान के अंदर उस प्लान के अकॉर्डिंग जो मुझे मेरे सीनियर ने दिया है उसमें मुझे पांच लोगों को अपने साथ इस मंथ में न्यू ज्वाइन करवाना है जिनको मैं टाइम दे सकूं और उनकी हेल्प कर कर उनके बिजनेस को बढ़ा सकूं। अब my dear friend, उसमें से मैं तीन वैकेंसीज फिल कर चुका हूं और मेरे पास सिर्फ दो पोजीशंस खाली हैं। बट इन पोजीशंस के लिए भी जैसे आप मेरे साथ अभी बिजनेस डिस्कस कर रहे हैं, इस तरीके से बैक टू बैक बहुत सारी मेरी ना अपॉइंटमेंट्स लाइंड अप हैं ऑलरेडी। सो, अगर आप मेरे साथ अभी बिजनेस शुरू करते हैं तो मैं उन अपॉइंटमेंट्स को कैंसिल कर सकता हूं और आपको फर्स्ट प्रायोरिटी दे सकता हूं आपको अपने बिजनेस में अपने साथ स्टार्ट करवा के। सेकंड, आपका मेजर बेनिफिट क्या होगा अगर आप मेरे बिजनेस को अभी स्टार्ट करते हैं, तो जो सक्सेसफुल पर्सन हैं जिन्होंने मुझे इस लायक बनाया कि आज मैं इन लैक्स अर्न कर रहा हूं, मैं आप उनसे रिक्वेस्ट कर कर आपकी एक पर्सनल मीटिंग मेंटोरशिप प्रोग्राम उनसे फिक्स करवा सकता हूं, जिससे आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। Because जिस तरीके से उन्होंने मुझे एक्शन प्लान दिया है वही सेम आपके हिसाब से आपको एक एक्शन प्लान वो देने वाले हैं। और तीसरी मेजर चीज़, अगर आप बिजनेस को अभी स्टार्ट करते हो मेरे साथ तो मैं इस बिजनेस में आपकी हेल्प करने वाला हूं और हम मिलकर इस बिजनेस को आगे बढ़ाएंगे। सो, अब आपने क्या किया, आपने उसके माइंड में एक अर्जेंसी क्रिएट कर दी कि अगर आप बिजनेस को अभी स्टार्ट करते हो तो आपको ये ये बेनिफिट्स होंगे। सो my dear friends, सबसे पहला पॉइंट तो है आपको अर्जेंसी क्रिएट करनी है उसके माइंड में। अब सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, Closing करते वक्त प्रोस्पेक्ट के माइंड को समझना बहुत ज़रूरी है। और प्रोस्पेक्ट के माइंड में सिर्फ एक सवाल होता है, सिर्फ एक सवाल, क्या ये बिजनेस मैं कर पाऊंगा या नहीं। आपने अगर इस सवाल का जवाब उसको दे दिया तो वो हंड्रेड परसेंट आपके साथ ज्वाइन करेगा। अब ये सवाल का जवाब कैसे देना है, एक बहुत अच्छा वर्ड है हेल्प। उसको आपने बोलना है भाई मैं आपकी हेल्प करूंगा इस बिज़नेस के अंदर, मैं आपको इस बिज़नेस की सारी लिटिगिटीज सिखाऊंगा, इस बिज़नेस की टेक्निक सिखाऊंगा और इस बिज़नेस को ग्रो कैसे करना है SocialMedia से या फील्ड वर्किंग से, सारी चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा। और मैं आपके साथ पर्सनली आपके लोगों को मिलकर आपके साथ आपकी टीम को बनाने में आपकी मदद करूंगा। सो, जब आप इस प्रकार से आप अपने प्रोस्पेक्ट को एक फेथ देते हो, एक ट्रस्ट देते हो कि मैं आपकी इस बिजनेस में हेल्प करने वाला हूं क्योंकि मैं ऑलरेडी सक्सेसफुल हूं तो मैं आपको भी सिखा सकता हूं, सो, उसके माइंड से ये डाउट क्लियर हो जाता है। सो my dear friends, आज से जब भी Closing आप करें तो ये दो चीज़ों का ध्यान बिल्कुल रखें। पहली अर्जेंसी क्रिएट करनी है और सेकंड आपने उसको विश्वास और भरोसा देना है कि आप इस बिज़नेस में उसकी मदद करेंगे और उसके बिजनेस को चलाने में उसकी हेल्प करेंगे। सो my dear friends, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दो, अपनी टीम में शेयर करो कि अर्जेंसी कैसे क्रिएट की जाती है, ये जो स्पीच मैंने दी, ये जो स्टेटमेंट्स मैंने दी, इनको यूज़ करो and do hundred percent closing. Thank you, till then take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।